46 परसेंट जो उम्मीदवार हैं वो बीजेपी के दागदार हैं और कांग्रेस की अगर बात करें तो 31 परसेंट जो उम्मीदवार हैं वो चुनावी मैदान में है, दागदार है। जनता किस पर कितना भरोसा दिखाती है ये देखना बेहद ही दिलचस्प हो जाएगा। आगे बात करते हैं सबसे अहम सीट Bahraich की। Bahraich की अगर बात करें तो यहां भी कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है और किस कौन किसको कितनी टक्कर दे पाता है ये देखना भी बेहद दिलचस्प होता नजर आ रहा है। इसको और विस्तार से जानना चाहेंगे प्रज्वल।
बिल्कुल, बात अब दो चेहरे पहचान लीजिए, ये उधर खड़े हुए हैं, उस नाम के साथ साथ सावित्रीबाई फूले को भी पहचानिएगा। सावित्रीबाई फूले का बीजेपी से कांग्रेस में आने का सिलसिला अगर शुरू करें तो 2 अप्रैल 2018 याद करिएगा। 2 अप्रैल 2018 इसलिए बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के एक आदेश के बाद जिस तरह से भारी तादाद में अनुसूचित जाति के लोग सड़कों पर उतरे थे, पूरे देश भर में उतरे थे, उसके बाद कई ऐसे सांसद थे, अंशुल वर्मा भी थे उसमें से, वो एक सावित्रीबाई फूले भी हैं उसमें से एक, जिन्होंने आवाज मुखर की थी सरकार के खिलाफ कि सरकार आवाज दबाती है, दलितों की आवाज दबाती है, उनके लिए कुछ नहीं करती, अत्याचार होता है उस पर खामोश रहती है। लगातार बगावत के सुर अलाप रही थी, बागी होने का एक तमगा लेने की कोशिश कर रही थी। बाकायदा लखनऊ में तो भारतीय जनता पार्टी से इतर और उनके खिलाफ बिगुल फूकने का, जबकि सांसद बीजेपी से थी, उनके खिलाफ बिगुल फूका था लखनऊ की धरती में बीजेपी के खिलाफ। आखिर कार्रवाई हुई, टिकट दी नहीं, दिया नहीं गया। सावित्रीबाई फूले कांग्रेस में आई और कांग्रेस में आते ही टिकट मिला है। फिलहाल टक्कर बेहद महत्वपूर्ण होगी बीजेपी और कांग्रेस के बीच। वहीं गठबंधन को भुलाया नहीं जा सकता। गठबंधन के प्रत्याशी की इसलिए बेहद महत्वपूर्ण बात करेंगे क्योंकि Bahraich सीट में सीधे तौर पर यह कहा जाता है कि वहां अनुसूचित जाति के वोटर्स निर्णायक की भूमिका में हैं और अगर निर्णायक की भूमिका में वहां पर होंगे तो Uttar Pradesh के भीतर यह कहा जाता है कि मायावती एक अनुसूचित जाति के एक बड़े नेता और बड़े चेहरे के रूप में पहचानी जाती हैं और बीएसपी का वोट बैंक सीधे तौर पर गठबंधन यानी यादव, दलित और मुस्लिम वोट बैंक अगर कमाल दिखाता है तो दिक्कत में आ सकते हैं बीजेपी के प्रत्याशी भी, खुद सावित्रीबाई फूले भी, क्योंकि कांग्रेस ने भरोसा तो जताया है लेकिन गठबंधन भी कमाल दिखा सकता है सोनी इस बार।
बिल्कुल, गठबंधन का।